तो दोस्तों आज की video में मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे टॉप कोर्स हैं जो information technology के हैं और computers के हैं जो कि highest paying job आपको दिलाते हैं, जिनकी बहुत ही अच्छी खासी सैलरी होती है। एक्चुअली मैंने कुछ दिन पहले इस पर video एक बनाया था कि information technology में जो लाइक माइक्रोसॉफ्ट के सर्टिफिकेशन कोर्स हैं, बट इसमें मैं आपको बताऊंगा कि like information technology and computer science के जो highest paying job हैं आपके लिए। तो जानते हैं इनके बारे में, ज़्यादा टाइम नहीं लेते video को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम और आप देख रहे हैं आपका अपना IT engineer YouTube channel. जो पहले नंबर पे है डेटा मॉडलर। अब डेटा मॉडलर का यहाँ पे क्या मतलब है, बेसिकली जो डेटा को मॉडिफाई करते हैं। मॉडिफाई या मैं आपका अगर आपको किसी दूसरी लैंग्वेज में समझाऊं, जैसे कि सॉफ्टवेयर टेस्टर जो होते हैं, जो सॉफ्टवेयर फील्ड में जॉब करते हैं एज अ टेस्टर, तो उनका क्या है, बग फाइंड करना या ऐसी सारी चीज़ें फाइंड करना। तो डेटा मॉडलर का लगभग लगभग वही काम होता है कि एक अच्छे से उसे डिज़ाइन करना, एक अच्छे वे में उसे रखना। लाइक आपने कोई एक्सेल पे सीट अगर बना रखी है, फॉर एग्जांपल अगर डेटा की मैं बात करूँ, एक एक्सेल पे सीट बना रखी है, उसमें सौ एम्प्लॉय हैं, सौ एम्प्लॉय में बीच में पाँच एम्प्लॉय छोड़ के चले गए, तो अब उसको मॉडिफाई करना, उन पाँच को रिमूव करना है, फिर जो बीच में स्पेस आ जाएगा उसको सेलेक्ट करके डिलीट करना है, फिर मतलब एक तरीके से डेटा को मेंटेन करना, जो डेटा मॉडुलर का काम होता है वो बहुत ही मतलब एक लाइक स्टार्टिंग में तो आपको ये नहीं मिलती है, आपको अराउंड पाँच से सात साल यानी कि फाइव टू सेवन ईयर आपको IT में जॉब करना पड़ेगा, तब जाके आपको कहीं ये जॉब मिलती है। और नो डाउट अगर आपके पास IT में पाँच साल का एक्सपीरियंस हो गया तो एक अच्छी खासी सैलरी हो जाती है। एंड दोस्तों जो नेक्स्ट है syystem software engineer. तो सॉफ्टवेयर इंजीनियर होते हैं सॉफ्टवेयर को डेवलप करते हैं, और जो syystem software engineer होते हैं तो बेसिकली डेवलपिंग भी करते हैं, उसको मॉडिफाई भी करते हैं, या मतलब एप्लीकेशन में जो बग है वो भी फाइंड करते हैं। तो इन कंपेयर टू बोथ आपको syystem software engineer में थोड़ा सा एक अच्छा नॉलेज होनी चाहिए, एक अच्छी स्किल होनी चाहिए। बट बेसिकली जो जॉब हैं दोनों वो लगभग लगभग सिमिलर होती हैं। वो बोलते हैं ना कि एक IT information technology की एक अलग अपनी प्रोफाइल होती है, एक कंप्यूटर साइंस के लिए अपनी एक अलग प्रोफाइल होती है। तो मतलब काम दोनों के लगभग बराबर ही होते हैं, बट एक प्रोफाइल अपनी अपनी अलग हो जाती है। तो वैसे ही कुछ यहाँ पे होता है। दोस्तों जो नेक्स्ट है नेटवर्क सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेटर। अब देखो बेसिकली जो लाइक एडमिनिस्ट्रेटर पे होते हैं, अगर मैं बात करूँ यहाँ पे नेटवर्क प्रोफाइल की, तो पहले C C N A, C C N P, C C I E करते हैं, और इसमें लाइक राउटिंग एंड स्विचिंग होता है या सिक्योरिटी फील्ड होता है, वो डिपेंड करता है। अगर आप सिक्योरिटी में जा रहे हो तो फिर आप लाइक C C N A security करोगे, C C N P security और फिर सी सी आई ई करोगे वहाँ पे जाके। तो ये एक लगभग लगभग टॉप लेवल की जॉब होती है नेटवर्क की फील्ड में। और आपको पता ही है कि सिक्योरिटी में एक अच्छी खासी सैलरी होती है, वो कोई सी भी सिक्योरिटी हो, लाइक चाहे ethical hacker या नेटवर्क सिक्योरिटी या क्लाउड सिक्योरिटी, या मतलब जितनी IT से लेके सिक्योरिटी की जॉब हैं उसमें आपको स्किल्स की भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, उसमें सैलरी भी अच्छी खासी होती है। एंड दोस्तों जो नेक्स्ट है वो शायद आप लोगों ने इस प्रोफाइल का नाम ना सुना हो इससे पहले। आप लोग उनसे मिले तो होगे बट ये आइडिया नहीं होगा कि एक्चुअली में जॉब मिलती कैसे और कहाँ से क्या सर्च होता है। तो इस तरीके से जो जॉब है IT ऑडिटर, तो IT ऑडिटर क्या है कि एक कंपनी से मान लो कोई एक, एक IT ऑडिटर की कंपनी है और उस वहाँ पे बंदे हायर कर रखे हैं उन्होंने, और फिर वो डिफरेंट डिफरेंट कंपनी में भेजते हैं एक ऑडिट करने के लिए कि वहाँ पे कितने सिस्टम लगे हुए हैं, कौन से एप्लीकेशन यूज़ हो रहे हैं, क्या प्रॉब्लम है। मतलब कि एक तरीके से IT जो मैनेजमेंट होता है वो IT के तरीके से मैनेज करना। अब बेसिकली जिसकी कंपनी होती है तो वो आके नहीं करते ना कि आ, मुझे बताओ कितने सिस्टम है, क्या लगे कहाँ, क्योंकि इतना बड़ा ब्रांड होता है तो इसीलिए गवर्नमेंट भी इस पे करवाती है। जी हाँ, आपकी अगर कंपनी है, एक अपने में ब्रांड है, तो गवर्नमेंट का खुद एक रूल होता है कि पर ईयर आपकी अपनी कंपनी का IT जो ऑडिट है या मतलब जो IT audit है वो आपको करना पड़ेगा। तो इनकी एक अच्छी खासी सैलरी होती है। जी हाँ दोस्तों, एंड जिस कंपनी में आप जाते हो तो वहाँ पे आपको कंपनी रिस्पेक्ट भी बहुत ज़्यादा देती है, क्योंकि उस टाइम उनके लिए आप ही सब कुछ होते हो। तो इनकी एक अच्छी खासी सैलरी भी होती है और एक रिस्पेक्ट भी होती है। एंड जो बड़ी कंपनी है, जी हाँ दोस्तों, उसमें दो नंबर की कमाई भी।